हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है PRIYANKA. आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel stock fundamental analysis में। और आप सब कैसे हैं? I hope आप सब अच्छे होंगे। मार्केट our चल रहा है, आप सबका ट्रेड भी अच्छा चल रहा होगा, आप सबने अच्छी जगह इन्वेस्ट किया होगा, सोच समझ के किया होगा, ठीक है। तो आगे हम बात करते हैं जिस टॉपिक के लिए वीडियो बनाया जा रहा है, आईपीओ। आईपीओ आपका पता है सिरमा इंस्टीट्यूट का, सिरमा का, सॉरी सिरमा का आईपीओ आज डेट है सिरमा की अलॉटमेंट होने की। और ये जानते हैं, जान देखते हैं इस वीडियो में कि कब और कितने बजे तक इसका अलॉटमेंट हो सकता है। आप सबको पता है आज के डेट में सिरमा का अलॉटमेंट होने वाला है। तो आप देख सकते हैं 12 अगस्त को स्टार्ट हुआ था, 18 अगस्त इसकी क्लोजिंग थी। फेस वैल्यू दस रुपये पर शेयर थी और आपको पता है 209 से 220 तक पर शेयर प्राइस थी। लेकिन जिसने भी 220 पर अप्लाई किया होगा उसको मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ओपनिंग डेट 12 अगस्त थी, क्लोजिंग 18, बेसिक अलॉटमेंट 23 अगस्त जो कि आज का दिन है, वो दिन आज ही है जिसका आप सब इंतज़ार कर रहे थे कि आज अलॉटमेंट होगा। तो जी हाँ, आज अलॉटमेंट होने जा रहा है। अभी मैं आगे बताऊंगी भी कि आप अपना अलॉटमेंट कैसे चेक कर सकते हैं कि अलॉट हुआ कि नहीं हुआ। आगे डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक भी दे दूंगी, वहाँ से आप जाकर चेक भी कर सकते हैं कि अलॉटमेंट मिला कि नहीं मिला। ये आपने एप्लीकेशन का स्टेटस भी वहाँ से चेक कर सकते हैं। जैसे कि इसमें आप जानते हैं बहुत अच्छा सब्सक्रिप्शन हुआ था, बहुत अच्छा इंटरेस्ट रिटेलर और या H N I O की आई बी ने दिखाया था। ज़बरदस्त इसका परफॉर्मेंस रहा था आईपीओ का, अप्लाई करने के लिए लोगों का इंटरेस्ट बहुत था। इसमें बात करते हैं अगर हम क्रेडिट शेयर टू डीमेट 25 अगस्त को होगी, जिस तारीख को आपके डीमेट अकाउंट में क्रेडिट शेयर हो जाएगा शेयर का। इंस्टॉल रिफंड आपका 24 अगस्त, मतलब कल के दिन आपका रिफंड मिल सकता है। और आप यहाँ जाके अपना अलॉटमेंट स्टेटस चेक करते हैं। साइड है link in time public issue, यहाँ पे आप जाके अपना अलॉटमेंट स्टेटस चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आप जाएंगे, यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा, कुछ नॉर्मल चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी जो आप वहाँ पे जाके सेलेक्ट करेंगे, जिससे आपको अलॉटमेंट पता चल जाए। यहाँ पे आप पहले सेट इस पे जाएंगे, साइड पे आप पहला ऑप्शन देखिए आएगा, please select company. Company select करना। अगर यहाँ पे सिरमा का नाम सेलेक्ट पेन सेलेक्ट करते हैं और आता है तो इसका मतलब अलॉटमेंट हो चुका है। अगर नहीं आता है तो अलॉटमेंट नहीं हुआ है। फिर इसके बाद इंटर पेन डालेंगे और सबमिट कर देंगे तो आपको पूरा स्टेटस पता चल जाएगा अलॉट का, अलॉटमेंट का। और हाँ, अलॉटमेंट जैसे आज होने वाला है तो तुरंत नहीं पता चल पाता है, कभी-कभी कुछ का पता चलता है 12 से 13 घंटे में, हो सकता है आपको कल, कल तक का भी वेट करना पड़ जाए। और ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करूँ, इसकी 53 से 56 थी। सब्जेक्ट रेट 2 लाख एप्लीकेशन का 10 लाख अप्लीकेशन छिहत्तर सौ का। और आप जानते हैं कि इसकी सोर्स के जो माने तो सोर्स से जो इसका प्रीमियम हमें पता चला था, सोर्स से, सोर्स की माने तो प्रीमियम बहुत अच्छा ट्रेड कर रहा है। आपको पता है कल मार्केट बहुत गिरा था, इतने गिरते हुए मार्केट में अगर इतनी इस कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा देखने को मिला, इसका मतलब कंपनी बहुत अच्छा आगे परफॉर्म करेगी। ग्रे मार्केट प्रीमियम देखें साठ रुपये है, लिस्टिंग प्राइस दो सौ अस्सी है। अगर आप पंद्रह हज़ार के चौदह हज़ार से मतलब लगभग लगभग पंद्रह हज़ार तक इन्वेस्ट किए होंगे तो आपको चार हज़ार दो सौ सोलह लिस्टिंग गेन ट्वेंटी एट परसेंट है। आप देख सकते हैं कि कंपनी ने इतने गिरते हुए मार्केट में भी अच्छा परफॉर्म किया है, तो इसका मतलब आगे वाले टाइम, आने वाले टाइम में भी कंपनी अच्छा परफॉर्मेंस करती हुई नज़र आने वाली है। वैसे भी फार्मा कंपनी है तो फार्मा कंपनी की डिमांड है, लेकिन कोरोना के बाद थोड़ी कम हुई, लेकिन इतनी भी कम नहीं हुई है कि इसके आने वाले टाइम में इसका मार्केट इतना भी बुरा देखने को मिलेगा। तो आने वाले टाइम में आप होप रख सकते हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा परफॉर्मेंस देंगी। और आप देख सकते हैं कि आई बी ने 87 मतलब लगभग लगभग समझ सकते हैं 86 और रिटेल ने फाइव फाइव परसेंट और एन आई ने N I N I seventeen percent, total thirty two percent subscription हुआ था, जो कि क्यू आई बी के द्वारा बहुत ज़बरदस्त सब्सक्रिप्शन हुआ है। जब एच एन आई और रिटेलर से ज़्यादा सब्सक्रिप्शन क्यू आई बी के द्वारा देखा जाता है चार से पाँच गुना ज़्यादा, तो इसका मतलब कंपनी बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर रही है। और आने वाले टाइम में भी आप इसका गेस लगा सकते हैं कि चार से पाँच महीने में कंपनी बहुत अच्छा परफॉर्म करने वाली है। और ठीक है, आप अपना अलॉटमेंट जाके चेक कर सकते हैं और जो भी I P O आए हैं उसको अप्लाई करने के लिए, उसकी जानकारी के लिए आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए जिससे हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिले, और लाइक करना मत भूलिए। कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसी लगती है और किस कंपनी के आईपीओ के बारे में या फंडामेंटल स्टॉक का ओवरव्यू आप चाहते हैं, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अलॉटमेंट चेक करने की मैं नीचे लिंक दे दूंगी, वहां जाके अपने अलॉटमेंट चेक कर सकते हैं। और हाँ, अभी आप नए हैं और आपने डीमेट अकाउंट नहीं खुलवाया और खुलवाना चाहते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहां जाके अपना डीमेट अकाउंट खुलवा सकते हैं। और अगर डीमेट अकाउंट खोलने में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो नीचे दिए गए नंबर पर आप व्हाट्सअप करिए, आपकी पूरी पूरी हेल्प की जाएगी और आप अपना अकाउंट ओपन कर पाएंगे। ठीक है, इस वीडियो देखने के लिए thank you so much, bye bye, tata, take care, bye bye.